दोस्तों, आज आप सुनेंगे शर्लॉक होम्स सीरीज की अगली कहानी the man with the twisted lip Hindi में। जून 1889 की एक रात की बात है। रात के करीब 11 बजे मेरे घर की घंटी बजी। इतनी देर रात घंटी की आवाज़ सुनकर मैं अपनी कुर्सी पर जा बैठा और मेरी पत्नी अपनी बुनाई का काम एक किनारे छोड़कर मायूस होते हुए बोली, लगता है कोई मरीज है, आपको बाहर जाना होगा। उसकी बात सुनकर मेरे मुंह से एक ठंडी आह निकल गई, क्योंकि मैं थोड़ी देर पहले ही थक हार कर घर वापस आया था। हमने अचानक अपना दरवाज़ा खुलने और किसी की घबराई हुई आवाज़ को सुना। दरवाज़ा खुलते ही काले रंग के कपड़े पहने एक औरत हमारे कमरे में आ घुसी। वो दौड़कर मेरी पत्नी के पास गई और उसके गले से लिपटकर रोने लगी और बोली, इतनी देर से आने के लिए मुझे क्षमा करें, मैं बड़ी मुसीबत में हूँ, मुझे आपकी थोड़ी मदद चाहिए। मेरी पत्नी उसे देखकर हैरान थी। अरे, ये तो केट विटनी है, तुमने तो मुझे चौंका ही दिया केट। जिस समय तुम आई उस समय मुझे कोई अंदाजा नहीं था कि तुम कौन हो। दरअसल मुझे कुछ समझ ही नहीं आया कि मैं क्या करूं, इसलिए मैं सीधे तुम्हारे पास ही चली आई। केट ने दुखी स्वर में कहा। हमेशा ऐसे ही होता था। दुखी लोग मेरी पत्नी के पास ऐसे चले आते थे जैसे चिड़िया अपने घोंसले में आती है। कोई बात नहीं, परेशान मत हो, थोड़ा आराम से बैठो और ये थोड़ी ब्रांडी लो और आराम से बैठकर सारी बात बताओ। अगर कहो तो मैं जेम्स को सोने के लिए भेज दूं? नहीं नहीं, मुझे डॉक्टर की भी सलाह और सहायता चाहिए। ये सब कुछ ईसा के बारे में है। वो दो दिनों से घर नहीं आया, उसके बारे में मुझे बहुत डर लग रहा है, केट ने कहा। ये पहली बार नहीं था कि उसने हमसे अपने पति के बारे में बात की हो। वो मुझसे एक डॉक्टर होने के नाते और मेरी पत्नी की पुरानी दोस्त और स्कूली सहेली होने के नाते अक्सर बात करती रहती थी। हमने उसे सांत्वना देते हुए ढाढ़स बंधाया। मैंने पूछा कि क्या वो जानती है उसका पति कहाँ है और क्या ये संभव है कि हम उसे उसके पास वापस ला सकते हैं। मुझे लगता है कि ये संभव है, उसने कहा। मेरे पास पक्की खबर है कि जब उसे नशे का दौरा पड़ा तो वो शहर के पूर्व में स्थित अफीम के अड्डे की तरफ गया था। आज से पहले वो एकाध दिन के लिए ही गायब होता था और शाम तक वापस घर लौट आता था, लेकिन इस बार उसे गायब हुए 48 घंटे हो गए हैं। मुझे कोई संदेह नहीं कि वो बंदरगाह के मलबे में अफीम का जहर सूंघता हुआ या सोता हुआ पड़ा होगा। केट को पक्का यकीन था कि उसका पति अपर स्वॉन्ड्रम लेन पर जरूर मिलेगा, लेकिन वो बेचारी क्या करती। एक जवान और कमजोर औरत के लिए ये कैसे संभव था कि वो बदमाशों के उस मोहल्ले में जाकर उनके चंगुल से अपने पति को निकाल लाती।
तो यूँ था ये सारा मामला और उसे सुलझाने का बस एक ही उपाय था। मैं सोचने लगा कि क्या मुझे अफीम खाने तक अपनी पत्नी की सहेली के साथ नहीं जाना चाहिए। मेरे मन में दूसरा विचार ये आया कि आखिर वो मेरे साथ क्यों जाए। मैं ईसा विटनी का चिकित्सा सलाहकार हूँ, इस नाते उसके ऊपर मेरा प्रभाव है। अगर मैं अकेले जाऊँ तो इस मामले को ज्यादा अच्छी तरह संभाल सकता हूँ। मैंने उससे कहा कि वो मेरी बात पर विश्वास करे। यदि उसका बताया गया पता सही हुआ तो मैं दो घंटे के अंदर उसके पति को किसी सवारी में बिठाकर घर भेज दूंगा। दस मिनट के बाद मैं अपना आरामदेह घर पीछे छोड़कर एक घोड़ा गाड़ी में बैठकर उस जगह के लिए निकल पड़ा। अभियान के पहले चरण में मुझे कोई खास कठिनाई नहीं हुई। अपर स्वॉन्ड्रम लेन, लंदन ब्रिज के पूर्व में उत्तर की ओर बहने वाली नदी के ऊंचे घाटों की ओर स्थित गंदी और बदनाम बस्ती थी। शराब की दुकानों के बीच से एक गुफा जैसी जगह की ओर जाने वाली एक ढलान पर सीढ़ियां बनी थीं। जिस अड्डे की मुझे तलाश थी वो मुझे आसानी से मिल गया। गाड़ी वाले को इंतजार करने की हिदायत देकर मैं सीढ़ियों से नीचे उतरा। लड़खड़ाते अफीमचियों के बीच से रास्ता बनाते हुए मैं आगे बढ़ा तो दरवाजे के ऊपर एक टिमटिमाते लैंप की रोशनी नजर आई। कुंडी खोलकर मैं एक बहुत कम ऊंचाई वाले कमरे में दाखिल हुआ जो अफीम के भूरे धुएं से भरा हुआ था। उसमें बहुत सी लकड़ी की सोने वाली बर्थ बनी हुई थी, जैसी जहाज में या रेल में होती हैं। उस अंधेरे कमरे में झुके हुए कंधों, मुड़े हुए घुटनों, पीछे की ओर लटके सिरों वाले नशेड़ियों के लाशों जैसे शरीर इधर उधर बिखरे पड़े थे। उन काली छायाओं और धुएं के बीच से कभी कभी धातु के बने पात्रों से लाल पीली चिंगारियां नजर आ जाती थीं। अधिकतर अफीमची शांत पड़े थे, लेकिन कुछ अपने आप से बड़बड़ा रहे थे और कुछ अन्य विचित्र हल्की नीरस आवाजें निकाल रहे थे। वे अपने में ही मस्त थे। अपने बगल वाले की बातों से उन्हें कोई सरोकार नहीं था। कमरे के आखिरी कोने में जलते कोयले का एक कटोरा रखा था, जिसकी बगल में रखे लकड़ी के एक तीन पैर वाले स्टूल पर अपनी दोनों मुट्ठियों पर अपनी ठोड़ी टिकाए और आग सेकते एक लंबा पतला बूढ़ा आदमी बैठा था। मेरे अंदर प्रवेश करते ही एक पीला मलेशियाई नौकर पाइप और अफीम लेकर फुर्ती से मेरी ओर दौड़ा और एक खाली बर्थ की ओर इशारा करके मुझे उस पर बैठने के लिए कहा। मैंने उसे धन्यवाद देते हुए कहा, मैं यहाँ रुकने नहीं आया हूँ। मेरा दोस्त ईसा विटनी यहाँ है, मैं उससे बात करना चाहता हूँ। मेरी दाहिनी ओर कुछ हलचल हुई और धुंधलके को चीरते हुए मैंने उदास, दुबले पतले और गंदे ईसा विटनी को अपनी ओर घूरते देखा। उसने कहा, हे भगवान, ये तो वॉटसन है। क्या टाइम हुआ है वॉटसन? ग्यारह बजे हैं, मैंने कहा। किस दिन के?
शुक्रवार 19 जून के। हे भगवान, मैंने सोचा कि आज बुधवार है। आज बुधवार ही है। तुम मुझे बेकार में डराना क्यों चाहते हो? और वो अपनी बाहों में मुँह छिपाकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। मैंने इस बार थोड़े सख्त स्वर में उससे कहा, मैंने तुमसे कहा ना कि आज शुक्रवार है। तुम्हारी पत्नी पिछले दो दिनों से तुम्हारी राह देख रही है। तुम्हें अपने ऊपर शर्म आनी चाहिए। हाँ वो तो ठीक है, लेकिन तुम मेरी पत्नी से मिले हुए हो, वॉटसन, क्योंकि मैं यहाँ कुछ ही घंटों से हूँ। तीन पाइप, चार, पता नहीं कितने पाइप पी चुका हूँ। लेकिन ठीक है, मैं तुम्हारे साथ चलूँगा। मैं अपनी केट, प्यारी सी केट को दुखी नहीं करना चाहता। मेरा हाथ पकड़ो। क्या तुम्हारे पास कोई सवारी है? हाँ, सवारी है जो बाहर इंतज़ार कर रही है। तब तो मैं उसी में तुम्हारे साथ चलूँगा, लेकिन मुझे कुछ पैसा चुकाना है। जरा अंदाज लगाओ वॉटसन कि मुझे कितना पैसा देना है। मैं बिल्कुल बेदम हो चुका हूँ। मैं खुद अपने लिए कुछ नहीं कर पा रहा हूँ। उस तंग गलियारे में से गुजरते हुए और वहाँ की दुर्गंध से बचने के लिए अपनी सांस रोके हुए मैं मैनेजर को ढूँढने चल पड़ा। जैसे ही मैं आगे बढ़ा, अंगीठी के पास बैठे व्यक्ति ने पीछे से मेरी कमीज पकड़कर खींचा और मंदे स्वर में बोला, मुझे देखकर भी पीछे छोड़कर आ गए। उसके शब्द मुझे साफ़ सुनाई दे रहे थे। मैंने इधर उधर नज़र दौड़ाई। ये उसी बूढ़े आदमी का स्वर था जो मेरी बगल में चल रहा था। दो कदम आगे चलकर मैंने पीछे मुड़कर देखा। हैरानी में निकलने वाली अपनी चीख को मैंने पूरा ज़ोर लगाकर रोका। वो अपनी पीठ घुमाकर खड़ा हो गया ताकि मेरे अलावा कोई और उसे न देख ले। उसका रूप बदल गया था। उसकी झुर्रियाँ गायब हो गई थीं और उसकी आँखों की चमक लौट आई थी। मैं ये देखकर हैरान रह गया कि वो व्यक्ति कोई और नहीं, बल्कि मेरा सबसे प्यारा दोस्त sherlock holmes था। होम्स, तुम इस नरक में क्या कर रहे हो? मेरी हैरानी की कोई सीमा न थी। उसने बहुत ही धीमे स्वर में उत्तर दिया, जितना धीरे बोल सकते हो उतना धीरे बोलो। यदि अपने इस स्कॉटिश दोस्त से पीछा छुड़ाने की कृपा करोगे तो मुझे तुमसे बात करने में बहुत खुशी होगी। बाहर मेरी घोड़ा गाड़ी खड़ी है, मैंने कहा। तो ठीक है, उस घोड़ा गाड़ी में इसे उसके घर भेज दो और गाड़ी वाले के साथ ही अपनी पत्नी को यह सूचना भेज दो कि तुम मेरे साथ हो। पाँच मिनट बाहर इंतज़ार करो, फिर मैं तुम्हारे साथ ही चलूँगा। sherlock holmes के किसी भी अनुरोध को ठुकराना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। मैंने महसूस किया कि यदि मैं विटनी को एक बार घोड़ा गाड़ी में बिठा देता हूँ तो वो सीधा उसे उसके घर पहुँचा देगा और मेरा काम पूरा हो जाएगा। इसलिए मैंने एक नोट तैयार किया, विटनी का बिल चुकाया, उसे घोड़ा गाड़ी तक पहुँचाया और विदा कर दिया। थोड़ी देर में एक जर्जर बूढ़ा सा आदमी अफीम के अड्डे से बाहर निकला और मैं और वो साथ साथ चल पड़े। दो गलियों तक तो वो बूढ़ा आदमी उसी तरह झुके हुए मेरे साथ चला। फिर अपने चारों ओर देखकर अचानक वो सीधा हो गया और फिर ज़ोर से हंस पड़ा।
होम्स ने कहा, वॉटसन, जरा कल्पना करो कि मैंने अफीम के साथ साथ कोकीन का इंजेक्शन भी लिया है और मेरी नशे की छोटी मोटी और कमजोरियाँ भी हैं। तो मेरे बारे में तुम्हारी डॉक्टरी राय क्या होगी? तुम्हें यहाँ ऐसे देखकर मैं बहुत ही चकित हूँ, मैंने कहा। लेकिन उतना नहीं जितना कि तुम्हें यहाँ देखकर मैं चकित हुआ। मैं तो यहाँ अपने एक दोस्त को खोजने आया था और मैं यहाँ अपने एक दुश्मन को खोजने आया था। दुश्मन को? हाँ, अपने एक दुश्मन को, या यूँ कहो कि अपने एक शिकार को। दरअसल वॉटसन, मैं एक ज़रूरी पूछताछ कर रहा हूँ और मुझे पूरी उम्मीद थी कि उसके लिए ज़रूरी सुराग इन्हीं पियक्कड़ों के बीच मिलेगा। उस अड्डे में अगर कोई मुझे पहचान लेता तो मेरी ज़िंदगी की कीमत एक घंटे की खरीदारी से अधिक नहीं होती, क्योंकि इस नुस्खे को मैंने अपने मकसद के लिए पहले भी आजमाया है और ये अड्डा चलाने वाले दुष्ट खलासी ने मुझसे बदला लेने की कसम खा रखी है। उस इमारत के पीछे पालघाट के कोने के पास एक ट्रैप डोर है, जो अंधेरी रातों में वहाँ होने वाली घटनाओं की अलग ही कहानी कहता है। कहीं तुम्हारा मतलब लाशों से तो नहीं है? मैंने संदेह भरे स्वर में पूछा। हाँ, लाशें वॉटसन। इस अड्डे की शैतानी हरकतों से होने वाली हरेक मौत को रोकने के लिए अगर हमारे पास हज़ार पाउंड होते तो हम बहुत ही अमीर आदमी होते। पूरी नदी के किनारे का ये सबसे घटिया स्लॉटर हाउस है और मुझे डर है कि नेविल सेंट क्लेयर ने यहाँ से कभी वापस लौटकर ना जाने के लिए ही इस अड्डे में प्रवेश किया होगा। लेकिन हमारा शिकार यहीं होना चाहिए। होम्स ने अपने दोनों हाथों की उंगलियों को दांतों में दबाकर एक सीटी जैसी आवाज़ निकाली, जिसका उत्तर वैसी ही सीटी की आवाज़ से दूर से मिला और उसके फ़ौरन बाद पहियों के खड़खड़ाने और घोड़ों की नालों की आवाज़ सुनाई देने लगी। होम्स ने कहा, सुनो वॉटसन, अब जबकि दूर धुंधलके में घोड़ा गाड़ी के दोनों ओर लगी सुनहरी बत्तियों की लालटेनों से पीली रोशनी दिखाई देने लगी है तो तुमको मेरे साथ चलना चाहिए। चलोगे ना? अगर मैं किसी काम आ सकूँ तो ज़रूर चलूँगा। अरे, एक भरोसेमंद साथी हमेशा काम का होता है और एक अखबार का प्रेमी तो उससे भी कहीं ज़्यादा। देवदार कॉलोनी में मेरा कमरा दो बिस्तरों वाला है। देवदार कॉलोनी? हाँ, वो सेंट क्लेयर का घर है। जब तक मैं ये इंक्वायरी कर रहा हूँ, तब तक वहीं ठहरूँगा। लेकिन ये जगह है कहाँ पर? मैंने पूछा। केंट में ली के पास, यहाँ से सात मील दूर। लेकिन मैं अभी भी अंधेरे में हूँ, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। चिंता मत करो मेरे दोस्त, जल्दी ही तुम्हें सब मालूम हो जाएगा। इतना कहकर होम्स अपने सामने खड़ी गाड़ी की तरफ़ मुड़ा और उसके गाड़ीवान से बोला, अब हमें तुम्हारी ज़रूरत नहीं है जॉन, अब तुम जा सकते हो। मैं तुमसे कल ग्यारह बजे मिलूँगा, तब तक के लिए अलविदा।
फिर हम घोड़ा गाड़ी में बैठकर अपने सफ़र के लिए चल पड़े। आगे चलकर लकड़ी के चौड़े पुल पर गलियाँ धीरे धीरे चौड़ी होने लगीं। हमारे नीचे अंधेरी सुस्त टेम्स नदी धीरे धीरे बह रही थी। उसके आगे ईंटों और गारे का धुंधला बीहड़ था, जिसका सन्नाटा पुलिस के बूटों और देर से जाने वाले राहगीरों के गीतों की आवाज़ से टूट रहा था। विचार मग्न होम्स सिर झुकाए खामोशी से तांगा चला रहा था और मैं उसके बगल में बैठा ये जानने को उत्सुक था कि आखिर ये सब मामला क्या था। कई मील की यात्रा करने के बाद अब हम एक उपनगर की सीमा के पास पहुँचने वाले थे। शर्लॉक ने अपनी खामोशी तोड़ते हुए कहा, ली पहुँचने से पहले केस के तथ्यों पर रोशनी डालने के लिए मेरे पास अभी कुछ समय है। सरसरी तौर पर यह केस बहुत सामान्य दिख रहा है, लेकिन फिर भी इसके धागे इतने उलझे हुए हैं कि इसका अंतिम सिरा मेरे हाथ नहीं आ रहा है। मैं तुम्हें संक्षेप में केस के बारे में बताता हूँ। हो सकता है तुम्हें ही कोई क्लू सूझ जाए। ध्यान से सुनो। कुछ सालों पहले मई 1884 में ली नामक जगह पर नेविल सेंट क्लेयर नाम के एक सज्जन आए, जो काफ़ी अमीर दिखाई देते थे। उन्होंने एक बड़ा सा घर खरीदा, मैदानों को करीने से सजाया संवारा और वहाँ रहने लगे। पड़ोसियों में से कई लोगों को उन्होंने अपना मित्र बनाया और 1887 में एक स्थानीय शराब निर्माता की बेटी से शादी की, जिससे अब उनके दो बच्चे हैं। उनका अपना कोई कारोबार नहीं था, लेकिन अनेक कंपनियों में उनकी रुचि थी। वो रोज सुबह कैनन स्ट्रीट जाने के लिए निकलते और शाम को सवा पाँच बजे घर लौट आते। मिस्टर सेंट क्लेयर की उम्र अब सैंतीस वर्ष की हो चुकी है। वो एक शांत स्वभाव वाले, एक अच्छे पति, बच्चों से प्यार करने वाले पिता और अपने परिचितों में काफ़ी लोकप्रिय हैं। मैं ये भी कहना चाहूँगा कि मेरे अनुमान के मुताबिक उनके ऊपर 880 पाउंड का कर्जा था, जबकि कैपिटल एंड काउंटीज बैंक में उनके खाते में 220 पाउंड जमा थे। इसलिए ये तो किसी भी हाल में सोचने का कोई कारण नहीं था कि उनके ऊपर आर्थिक तंगी का कोई दबाव था। पिछले सोमवार को मिस्टर नेविल सेंट क्लेयर बाकी दिनों की अपेक्षा थोड़ा पहले ये कहकर घर से निकले कि आज उन्हें दो काम निपटाने हैं और वो शाम को अपने प्यारे बेटे के लिए चॉकलेट का डिब्बा लेकर आएँगे। उसी सोमवार को उनके जाने के फ़ौरन बाद उनकी पत्नी को एक टेलीग्राम मिला कि एक अच्छी कीमत के जिस पार्सल की आप उम्मीद कर रही थीं, वो एबरडीन शिपिंग कंपनी के ऑफ़िस में आपका इंतज़ार कर रहा है। अगर आप लंदन में हैं तो आपको मालूम होगा कि कंपनी का ऑफ़िस फ्रेस्को स्ट्रीट में है, जिसकी एक ब्रांच अपर स्वॉन्ड्रम लेन के बाहर है, जहाँ आज रात को आप मुझसे मिल सकती हैं। मिसेस क्लेयर ने नाश्ता किया, शहर के लिए निकल गईं, थोड़ी शॉपिंग की और फिर कंपनी के ऑफ़िस जाने के लिए रवाना हुई और वहाँ से अपना पैकेट लेकर ठीक चार बजकर पैंतीस मिनट पर अपने घर स्वॉन्ड्रम लेन वापस जाने के लिए चल पड़ी।
उस दिन यानी सोमवार को काफ़ी गर्मी थी और मिसेस क्लेयर किसी सवारी की उम्मीद में सड़क पर धीरे धीरे इधर उधर नज़र दौड़ाती चल रही थीं, क्योंकि वे अपने पड़ोसियों को पैदल चलते दिखाई नहीं देना चाहती थीं। स्वनरम लेन पर पैदल चलते हुए अचानक उन्होंने किसी के चिल्लाने की आवाज़ सुनी और ये देखकर वो घबरा गईं कि उनका पति एक घर की दूसरी मंजिल की खिड़की से उनकी तरफ़ इशारा कर रहा था। खिड़की खुली होने के कारण उन्होंने अपने पति का चेहरा बिल्कुल साफ़ साफ़ देखा था। उन्होंने बताया कि उनके पति थोड़ा उत्तेजित दिखाई दे रहे थे। उन्होंने अपनी पत्नी की ओर बेचैनी से हाथ लहराया और फिर अचानक खिड़की से उनका चेहरा गायब हो गया। ऐसा लगा मानो उनके पति को किसी अदृश्य शक्ति ने पीछे से खींच लिया हो। उनके लिए चौंकाने वाला तथ्य ये था कि उनके पति ने घर से चलते हुए जो सूट पहना था, उस आदमी के कोट का रंग तो वैसा ही था, लेकिन कोट का कॉलर और गले की टाई गायब थे। उन्हें लगा कि उनके पति के साथ कुछ तो गलत हुआ है। वो फ़ौरन उस घर की सीढ़ियों की ओर दौड़ पड़ी। वो घर दरअसल वही अफीम का अड्डा था जहाँ आज तुम मुझे मिले थे। सामने के कमरे से निकलकर उन्होंने पहली मंजिल पर जाने वाली सीढ़ियों पर चढ़ना शुरू किया। पहली ही सीढ़ी पर मिसेस क्लेयर को वही पागल खलासी मिला जिससे मैंने बात की थी। उसने अपने नौकर के साथ मिलकर उनको गली में धक्का दे दिया। किसी अज्ञात भय और अनिष्ट की आशंका से वे गली में दौड़ने लगीं। कुछ आगे चलकर फ्रेस्नो स्ट्रीट में उनको कुछ सिपाहियों के साथ एक इंस्पेक्टर मिला, जो अपनी चौकी की ओर जा रहा था। इंस्पेक्टर और दो सिपाही उसके साथ उस जगह पर गए और मालिक के विरोध करने के बावजूद वे लोग उस कमरे में दाखिल होने में सफल हो गए, जिसमें मिस्टर क्लेयर आखिरी बार दिखाई दिए थे। वहाँ उनका कोई निशान नहीं मिला। दरअसल उस पूरी मंजिल पर अपाहिजों के सिर छिपाने के लिए बनी कुछ कोठरियों के अलावा और कुछ नहीं मिला। खलासी और उसके नौकर ने कसम खाकर कहा कि दोपहर के दौरान उस कमरे में कोई भी नहीं था। उन दोनों ने अपनी बात इतने मज़बूत तरीके से रखी कि इंस्पेक्टर भी गड़बड़ा गया और उसने लगभग मान लिया कि मिसेस क्लेयर को कोई भ्रम हुआ है। तभी अचानक वो मेज पर रखे डिब्बे पर चिल्लाकर झपट पड़ी। उन्होंने उसका ढक्कन खोलकर देखा तो उसमें से चॉकलेट निकलकर नीचे गिर पड़ी। ये वही चॉकलेट का डिब्बा था जिसको लाने का उनके पति ने सुबह वादा किया था। अब इस प्रत्यक्ष संदेह और नए सबूत ने इंस्पेक्टर को ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि दाल में कुछ तो काला ज़रूर है और मामला गंभीर है। कमरों की फिर से बारीकी से जाँच की गई। उसके परिणाम स्वरूप वहाँ कोई घटिया अपराध होने का संकेत मिला। सामने वाले कमरे को बैठक के रूप में सजाया गया था। उसके अंदर से एक रास्ता बेडरूम में जाता था, जहाँ से पीछे की ओर बने घाटों को देखा जा सकता था। घाट और बेडरूम की खिड़की के बीच एक तंग पट्टी थी, जो समुद्र में ज्वार आने पर करीब पाँच फुट पानी से भर जाती थी और भाटा के दौरान सूखी रहती थी।
बेडरूम की खिड़की चौड़ी थी और नीचे से खुलती थी। जाँच करने पर खिड़की की चौखट पर खून के कुछ धब्बे नज़र आए और बेडरूम के लकड़ी वाले फर्श पर खून की बूंदें इधर उधर गिरी मिली। सामने वाले कमरे का पर्दा हटाने के बाद मिस्टर क्लेयर के कोट को छोड़कर उनके बाकी सारे कपड़े वहाँ मिल गए। जूते, मोजे, हैट और घड़ी सब वहाँ पर मौजूद थे। उनके कपड़ों पर हिंसा का कोई निशान नहीं था और उनके अलावा मिस्टर क्लेयर की कोई और निशानी भी वहाँ नहीं थी। खिड़की के अलावा उनके वहाँ से जाने का एकमात्र ज़रिया तैर कर जाने का था, क्योंकि दुर्घटना के समय समुद्र में तेज ज्वार आया हुआ था। अब उन सारे खलनायकों पर इस मामले में तत्काल कार्रवाई करने की ज़रूरत थी। वो खलासी एक खूंखार और बदनाम आदमी था, लेकिन मिसेस क्लेयर के कहने के अनुसार उनके पति के खिड़की से गायब होने के कुछ सेकंड के अंदर ही वो उन्हें सीढ़ी पर खड़ा मिला था। इस आधार पर वो उस अपराध का एक औज़ार होने के अलावा और कुछ नहीं था। उसने अपने बचाव में कहा कि उसे इस बारे में कोई जानकारी नहीं है और न ही ऐसे किसी अपराध में उसका हाथ है। उसे उसके मकान मालिक ह्यूज बून की किसी हरकत की कोई जानकारी नहीं है और उसके पास उस गायब होने वाले आदमी के कपड़ों का भी कोई हिसाब नहीं है कि वो वहाँ कब और कैसे आए। ये तो थी उस खलासी मैनेजर की बात। अब उस शातिर आदमी की बात करते हैं जो निश्चय ही नेविल सेंट क्लेयर को देखने वाला आखिरी आदमी था। उसका नाम है ह्यूज बून। उसकी डरावनी शक्ल को शहर जाने वाला हर आदमी पहचानता है। वो एक पेशेवर भिखारी है और पुलिस से बचने की नीयत से वो खुद को माचिस बेचने वाले के रूप में पेश करता है। थोड़ा आगे जाने के बाद थ्रेडनीडल स्ट्रीट है, जिसके बाईं ओर दीवार में तुमने एक एंगल लगा देखा होगा। यहीं पर वो भिखारी अपने पैरों को एक के ऊपर एक रखकर बैठता है और अपनी गोद में माचिस रखकर सारा दिन भीख माँगता है। उसकी रोनी सूरत देखकर राहगीरों को दया आ जाती है और लोग फुटपाथ पर पड़ी उसकी चमड़े की चिकनी टोपी में पैसे डालकर आगे बढ़ जाते हैं। मैंने इस आदमी को पहले भी कई बार यहाँ देखा है और यहाँ तक कि भिखारी के रूप में उसका पड़ोसी बनने तक की बात मेरे दिमाग में आई है। मैं ये देखकर हैरान था कि इतने कम समय में उसने इतनी बढ़िया फ़सल उगा ली है। जैसा कि तुम जानते ही हो, उसका रंग रूप ऐसा है कि उसको देखकर कोई भी उसे कुछ दिए बिना आगे नहीं बढ़ता। संतरी रंग के बाल, उदास चेहरा, कटने का एक डरावना निशान जो उसकी ठोड़ी से लेकर होठों तक फैला हुआ है और उससे उसका चेहरा बहुत ही विकृत हो गया है। बालों के उलट काली चमकीली आँखें उसे आम भिखारी से अलग पेश करती हैं। यही वो आदमी है जिसको अभी अभी हमने अफीम के अड्डे के मालिक के रूप में देखा है और यही वो आखिरी आदमी है जिसने मिस्टर क्लेयर को देखा है।
मैंने कुछ हैरानी से कहा, लेकिन एक अपाहिज आदमी, एक जवान आदमी के साथ अकेले वो सब कुछ कैसे कर पाया होगा? वो अपाहिज केवल इस रूप में है वॉटसन कि वो लंगड़ाकर चलता है, लेकिन वैसे वो एक मजबूत और खाता पीता आदमी है। एक डॉक्टर होने के नाते तुम ये बात जरूर जानते होंगे कि अगर कोई आदमी एक पैर से अपाहिज हो तो उसके दूसरे पैर में दुगनी ताकत आ जाती है। खिड़की पर खून देखते ही मिसेज सेंट क्लेयर बेहोश हो गईं। चूंकि अब उनके वहां रहने का कोई फायदा नहीं था, इसलिए पुलिस उनको उनके घर छोड़ आई। इस केस की जांच पड़ताल कर रहे इंस्पेक्टर बार्टन ने पूरे परिसर का बारीकी से निरीक्षण किया, लेकिन मामले पर रोशनी डालने वाला कोई सबूत उसको नहीं मिला। बून को तत्काल गिरफ्तार न करके पुलिस की ओर से एक गलती हुई, लेकिन इस बीच उसने शायद अपने खलासी दोस्त को सूचित कर दिया होगा। उस कमी को जल्दी ही दूर कर दिया गया और उसे खोजकर पकड़ लिया गया, लेकिन उसके ऊपर मुकदमा चलाने के लिए पुलिस को कोई सबूत नहीं मिला। ये सच है कि उसके दाहिने हाथ की कलाई पर खून के कुछ धब्बे मिले थे, लेकिन खून बहने का कारण उसने अपने दाहिनी हाथ की अंगूठी वाली उंगली का नाखून के पास कट जाना बताया था। इसके साथ ही उसने ये भी बताया कि वो खिड़की पर ज्यादा देर से मौजूद नहीं था और वहां देखे गए खून के धब्बे निस्संदेह उसी स्रोत से आए थे। यहाँ तक कि उसने उससे पहले मिस्टर क्लेयर को कभी वहां देखने का भी खंडन किया। उसने कसम खाकर कहा कि उसके कमरे में कपड़ों की मौजूदगी पुलिस के साथ साथ उसके लिए भी एक रहस्य से अधिक कुछ नहीं है। मिसेस क्लेयर के इस बयान के बारे में कि उन्होंने अपने पति को खिड़की पर खड़े देखा था, उसने कहा कि या तो मिसेस क्लेयर पागल हैं या फिर सपना देख रही हैं। उसके बहुत विरोध करने के बावजूद उसे वहां से थाने ले जाया गया, जबकि इंस्पेक्टर बार्टन परिसर में ही मौजूद रहे कि जब भाटा आने के बाद पानी कम होगा तो शायद वहां कोई सुराग मिल जाए। और वो वाकई मिला भी। पानी उतरने के बाद जब इंस्पेक्टर कीचड़ में उतरा तो उसे वहां क्लेयर की लाश मिलने की आशंका थी। वहां लाश तो नहीं, लेकिन क्लेयर का कोट जरूर मिला। और पता है पुलिस को उसकी जेबों में क्या मिला? क्या मिला? मैंने उत्सुकता से पूछा। कोट की हरेक जेब पैसों और सिक्कों से भरी हुई थी। 421 नोट और 270 सिक्के थे। इसमें कोई हैरानी की बात नहीं कि भाटा आने के बाद पानी के साथ कोट बहा नहीं, लेकिन इंसान के शरीर की बात अलग है। ऐसा लगता है कि वजनी कोट तो कीचड़ में पड़ा रह गया और क्लेयर की लाश नदी में बह गई। लेकिन ये बात कुछ अजीब नहीं कि जब सारे बाकी कपड़े कमरे में थे तो क्या लाश के शरीर पर सिर्फ एक कोट था? मैंने कुछ सोचते हुए पूछा। नहीं, ऐसा तो नहीं होना चाहिए।
एक बार के लिए मान लो कि बून नाम के इस आदमी ने नेविल को खिड़की से धक्का दिया, लेकिन वहाँ कोई दूसरा इंसान नहीं था जो उसके इस काम को देख पाता। फिर उसने क्या किया होगा? उसके दिमाग में तुरंत ही ये बात आई होगी कि उसे इन कपड़ों से छुटकारा पाना होगा। पहले उसने सोचा होगा कि कपड़ों को रखने के बाद वो उसे बाहर फेंक देगा। फिर उसने सोचा होगा कि वो डूबने की बजाय तैर भी तो सकता है। जिस समय मिसेस क्लेयर ऊपर आने के लिए झगड़ रही थीं, शायद उसी दौरान उसने अपने खलासी दोस्त को ये कहते हुए सुन लिया होगा कि गली में पुलिस आ रही है। उसके बाद वो भीख मांगने से इकट्ठे हुए अपने पैसों को छिपाने के लिए किसी गुप्त जगह पर गया होगा। उसने कोट की जेबों में सारे पैसे भरकर पानी में फेंक दिया होगा, ताकि सिक्कों के भार से कोट पानी में डूब जाए और पुलिस को भीख का कोई सबूत न मिले। कोट को पानी में फेंकने के बाद उसे खिड़की बंद करने का टाइम नहीं मिल पाया होगा। हाँ, ऐसा हो तो सकता है, मैंने कहा। तो किसी अच्छे परिणाम के लिए इस कल्पना को असली जामा पहनाते हैं। जैसा कि मैंने तुमको बताया, बून को गिरफ़्तार करके थाने ले जाया गया, लेकिन ये कभी नहीं बताया गया कि उसके खिलाफ इससे पहले भी कुछ था या नहीं। कई सालों से वो एक पेशेवर भिखारी के रूप में जाना जाता है, लेकिन उसकी ज़िंदगी एकदम शांत और निर्दोष दिखाई देती है। फ़िलहाल सारा मामला इसी बिंदु पर केंद्रित है जिसे हमें हल करना है। नेविल सेंट क्लेयर अफीम के अड्डे में क्या कर रहा था? इस समय वो जहाँ था वहाँ उसके साथ क्या हुआ? इस समय वो कहाँ है? और उसके गायब होने से ह्यूज बून का क्या लेना देना है? ये सारे ऐसे सवाल हैं जिनका अभी तक मुझे कोई हल नहीं मिल पाया है। मैं स्वीकार करता हूँ कि मेरे अनुभव में ऐसा कोई मामला नहीं आया जो पहली नज़र में आसान दिखाई दिया हो और फिर भी उसको हल करने में मेरे सामने इतनी मुश्किलें आई हों। जिस समय sherlock holmes मुझे ये सब सुना रहा था, उस समय हम महानगर के बाहरी इलाकों में भटक रहे थे। उसकी बात पूरी होते होते हम दो छितरे गांवों, जिनके घरों की खिड़कियों में कुछ रोशनी अभी भी टिमटिमा रही थी, उनसे होते हुए आगे बढ़ रहे थे। होम्स ने कहा, इस समय हम ली के बाहरी इलाके में हैं। सामने पेड़ों के बीच वो रोशनी देख रहे हो, वही देवदार कॉलोनी है और उस लैंप की बगल में एक औरत बैठी है जिसके कान निश्चय ही हमारे घोड़ों के खुरों की आवाजों पर लगे हुए हैं। लेकिन तुम इस केस की तहकीकात बेकर स्ट्रीट से क्यों नहीं कर रहे हो? मैंने पूछा। क्योंकि कई प्रश्न ऐसे हैं जिनके बारे में यहीं पूछताछ की जा सकती है। मिसेस क्लेयर ने हमारे लिए दो कमरे यहाँ तैयार कर रखे हैं और तुम निश्चिंत रहो कि वो मेरा और मेरे दोस्त का स्वागत करने के लिए तैयार होंगी। ये लो, हम पहुँच गए। हम एक बड़े बंगले के सामने खड़े थे जो अपनी ही ज़मीन पर बना था। एक लड़के ने दौड़कर घोड़े की लगाम पकड़कर उसे नीचे उतार दिया और मैं होम्स के पीछे पीछे उस घर की ओर चल पड़ा, जहाँ एक लंबी और थकाऊ यात्रा के बाद हम पहुँचे थे। जैसे ही हम पास पहुँचे, घर का दरवाज़ा खुल गया। फ्रांसीसी मलमल का कुर्ता पहने एक गोरी औरत ने दरवाज़ा खोला था। उसने अपने गले और कलाइयों पर रोएदार गुलाबी शिफॉन लपेट रखा था।
हमें देखते ही वो बोली, सब कुछ ठीक है ना? मेरे पति की कोई खबर मिली? होम्स ने इनकार में अपना सिर और कंधा हिलाया तो उसकी सारी आशा निराशा में बदल गई। होम्स ने उससे कहा, ये मेरे दोस्त वॉटसन हैं। अपनी इस जाँच में अपने साथ रहने के लिए मैं इन्हें साथ लाया हूँ। उन्होंने गर्मजोशी से मेरा स्वागत करते हुए कहा, आपसे मिलकर बड़ी खुशी हुई मिस्टर वॉटसन। मुझे पूरा विश्वास है कि यदि मेरे स्वागत सत्कार में कोई कमी हो तो आप मुझे अवश्य क्षमा कर देंगे, क्योंकि हमारे ऊपर अचानक मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा है। फिर वो होम्स की तरफ़ मुड़कर बोली, मिस्टर होम्स, मैं आपसे एक दो सीधे से सवाल करूँगी, जिसका आप मुझे स्पष्ट उत्तर दीजिएगा। ज़रूर मिसेस क्लेयर, होम्स ने कहा। और हाँ, आप मेरी भावनाओं की चिंता मत कीजिएगा। ना तो मुझे दौरे पड़ते हैं और ना ही मैं बेहोश होने वाली हूँ। मैं सिर्फ़ आपकी वास्तविक राय सुनना चाहती हूँ। आप अपने दिल पर हाथ रखकर मुझे बताइए कि क्या नेविल अभी जीवित है? sherlock holmes इस प्रश्न पर थोड़ी उलझन में पड़ गया। फिर उसने सधे स्वर में कहा, अभी मैं कुछ नहीं कह सकता। क्या आपको लगता है कि उसकी मृत्यु हो चुकी है? मैंने आपसे कहा ना कि मैं अभी कुछ नहीं कह सकता। हो सकता है हो गई हो। आपके हिसाब से किस दिन हुई होगी उनकी मौत? मिसेस नेविल ने पूछा। सोमवार को, होम्स ने कहा। तब तो मिस्टर होम्स, शायद आप ये बात अच्छी तरह बता सकते हैं कि ये कैसे हो सकता है, क्योंकि मुझे आज ही उसका एक पत्र मिला है। इतना सुनते ही होम्स अपनी कुर्सी से उठ खड़ा हुआ, मानो एक ज़ोर का झटका लगा हो। क्या आपको मिस्टर क्लेयर का पत्र मिला है? जी हाँ, आज ही मिला है। कागज़ की उस छोटी सी पर्ची को हवा में लहराते हुए मिसेस क्लेयर मुस्कुरा रही थीं। क्या मैं इसे देख सकता हूँ? ज़रूर। इतना कहकर होम्स ने बड़ी उत्सुकता से पर्ची उसके हाथ से ली और उसे मेज पर फैलाकर लैंप की रोशनी में उसका बारीकी से निरीक्षण करने लगा। मैं भी उसके पीछे खड़ा झुककर पर्ची को देख रहा था। लिफाफा बहुत ही खुरदरा था और उस पर उसी दिन या उसके पिछले दिन आधी रात के बाद की ग्रेवसैंड डाकखाने की मोहर लगी थी। होम्स बुदबुदाया, इतनी भद्दी लिखावट! मैम, निश्चय ही ये आपके पति की लिखावट तो नहीं है। लेकिन पत्र तो है, मिसेस क्लेयर ने कहा। मेरा मानना है कि लिफाफे पर जिसने भी पता लिखा होगा, उसने जाकर पते के बारे में पूछताछ की होगी। ये कैसे कह सकते हैं आप? आप ये देखिए कि ये नाम पूरी तरह काली स्याही में है, जो अपने आप सूखी है, जबकि बाकी पता स्लेटी रंग में है, जो ये दिखाता है कि स्याही को जल्दी सुखाने के लिए ब्लॉटिंग पेपर का इस्तेमाल किया गया है। अगर ये एक बार में लिखा गया होता और उसके बाद सुखाया गया होता तो कोई भी अक्षर गहरा काला नहीं दिखाई देता। इस आदमी ने पहले नाम लिखा होगा और पता लिखने से पहले कोई रुकावट आ गई होगी, जिसका सीधा सा अर्थ है कि लिखने वाला पते से परिचित नहीं था। ये बड़ी मामूली बात है, लेकिन इसमें महत्वपूर्ण होने जैसा कुछ नहीं है। आइए अब पत्र को देखते हैं।
अरे, इसमें तो कुछ रखा हुआ है। जी हाँ, इसमें एक अंगूठी है, उनकी मोहर, अंगूठी, मिसेस नेविल ने कहा। और आपको पूरा यकीन है कि यह हैंडराइटिंग आपके पति की ही है? जी हाँ, ये उनकी आम लिखावट से थोड़ी अलग तो है, लेकिन मैं इसे अच्छी तरह पहचानती हूँ। ये उन्होंने जल्दबाजी में लिखा होगा, इसलिए ये थोड़ी अलग है। पर्ची पर लिखा था, प्रियतमा, भयभीत मत होना, सब ठीक हो जाएगा। एक गलती हो गई है, जिसे सुधारने में थोड़ा समय लगेगा। धैर्य के साथ मेरी प्रतीक्षा करो, नेविल। ये पत्र आठ पेज के आकार वाली, बिना वाटरमार्क की किसी किताब के पन्ने पर पेंसिल से लिखा गया था। ग्रेवसैंड में किसी गंदे हाथ वाले आदमी ने इसे पोस्ट किया था और लिफाफे का किनारा तो किसी तंबाकू खाने वाले आदमी ने अपने थूक से चिपकाया है। और फिर भी मैम आप कह रही हैं कि ये आपके पति के हाथ का पत्र है? जी हाँ, मिसेस नेविल अभी भी अपनी बात पर जमी थी। इसमें मुझे कोई संदेह नहीं है, ये नेविल की ही लिखावट है। और ये चिट्ठी आज ग्रेवसैंड में पोस्ट की गई है। ठीक है मिसेस क्लेयर, बादल कुछ छंटे हैं, लेकिन फिर भी मैं ये कहने की कोशिश नहीं करूँगा कि खतरा टल गया है। लेकिन वो जीवित तो अवश्य होगा ना मिस्टर होम्स? मिसेस क्लेयर के स्वर में उम्मीद जगमगा रही थी। तभी तक जब तक ये सिद्ध न हो जाए कि ये हमें हमारी राह से भटकाने के लिए कोई कुटिल चाल नहीं है। इस अंगूठी से कुछ भी साबित नहीं हो सकता। हो सकता है अंगूठी उससे जबरन ले ली गई हो, और ये भी हो सकता है कि पत्र सोमवार को लिखा गया हो और इसे पोस्ट आज किया गया हो। हाँ, ये तो संभव है, मिसेस क्लेयर ने कहा। अगर ऐसा है तो इस बीच कुछ ना कुछ हुआ हो सकता है। होम्स ने कहा, देखिए, आप मुझे निराश मत कीजिए मिस्टर होम्स, मैं जानती हूँ कि वो जिंदा है। हमारे बीच इतनी आत्मीयता है कि अगर उसके साथ कुछ बुरा होगा तो मुझे पता चल जाएगा। जिस दिन मुझे देखकर उन्होंने बेडरूम में अपनी उंगली काट ली थी, उसी दिन मैं खाने के कमरे में पूरे निश्चय के साथ सीढ़ियां चढ़कर ऊपर चली गई थी कि ज़रूर वहां कुछ हुआ है। आपको क्या लगता है कि इतनी मामूली सी बात पर मैं ऐसी प्रतिक्रिया दूंगी और फिर भी उनकी मौत से अनजान रहूंगी? देखिए मिसेस क्लेयर, मैं ये तो नहीं जानता कि एक औरत का विश्वास ज्यादा महत्वपूर्ण है या एक विश्लेषक का तार्किक निष्कर्ष, और इस पत्र में आपके दृष्टिकोण से मेल खाने वाला एक मजबूत सबूत भी मौजूद है। लेकिन अगर आपका पति जीवित है और आपको पत्र लिख सकता है तो फिर आपसे दूर क्यों है? ये बात तो मुझे भी समझ नहीं आ रही है, मिसेस क्लेयर ने कहा। सोमवार को आपसे विदा लेते हुए उसने कुछ कहा था? जी नहीं। और आप उसे स्वॉन्ड्रम लेन में देखकर हैरान हो गई थीं? बहुत ज्यादा। क्या कमरे की खिड़की खुली थी? जी हाँ। तब शायद उसने आपको आवाज दी थी? जी हाँ, शायद उसी ने आवाज दी थी। तो जहां तक मैं समझता हूं वो जोर से चिल्लाया होगा। जी हाँ।
आपको क्या लगता है, क्या उसने वो आवाज़ मदद के लिए दी थी? हाँ, उसने हाथ लहराए थे। लेकिन वो एक हैरानी भरी चीख भी तो हो सकती थी। हो सकता है अचानक आपको वहाँ देखकर उसने अपने हाथ हिला दिए हों। हाँ, ये भी हो सकता है। और क्या आपको ऐसा लगा कि किसी ने उसे पीछे खींचा है? ये मैं नहीं कह सकती, बस वो अचानक गायब हो गया था। हो सकता है उसने पीछे की तरफ़ छलांग लगाई हो। आपने कमरे में किसी और को भी देखा था? जी नहीं, लेकिन इस डरावने आदमी ने कबूल किया था कि ये वहाँ था और खलासी सीढ़ियों पर खड़ा था। हो सकता है, sherlock holmes ने कहा। जहाँ तक आपने देखा, क्या आपके पति ने अपने सामान्य कपड़े पहने हुए थे? जी हाँ, लेकिन बिना कॉलर और टाई के। मैंने उसका गला साफ़ साफ़ देखा था। क्या उसने कभी आपसे स्वॉन्ड्रम लेन के बारे में कोई बात की थी? कभी भी नहीं। क्या आपने उसके अंदर अफीम खाने के कोई लक्षण देखे थे? कभी नहीं। धन्यवाद, मिसेस क्लेयर। यही वे मुख्य बिंदु हैं जिनके बारे में मैं पूरी तरह स्पष्ट होना चाहता था। अब हम हल्का नाश्ता लेकर निकलेंगे, क्योंकि कल हम बहुत व्यस्त रहने वाले हैं। एक बड़ा और दो बिस्तरों वाला आरामदेह कमरा हमारे लिए तैयार था। मैं जल्दी से सोने चला गया, क्योंकि रात भर काम करने के बाद मैं थक कर चूर हो चुका था। sherlock holmes ऐसा आदमी था जो अपने अधूरे काम को अंजाम तक पहुँचाने के लिए हफ्तों तक बिना आराम किए काम कर सकता था। सोने जाते वक्त मैंने देखा कि वो सारी रात बैठकर काम करने की तैयारी कर रहा था। उसने अपना कोट और जैकेट उतारकर एक नीला गाउन पहना और कमरे में घूम घूम कर बिस्तरों और सोफों के सारे तकिए उठाकर अपने पास रख लिए। इससे उसने एक भारतीय दीवान जैसा बिस्तर तैयार किया और उसके ऊपर एक पैर पर दूसरा पैर रखकर पाइप में पीने के लिए एक औंस सूखी तंबाकू और माचिस रखकर बैठ गया। लैंप की मध्यम रोशनी में मैंने देखा कि अपने होठों के बीच पाइप दबाए, धुएँ के छल्ले उड़ाते हुए होम्स छत के एक कोने की ओर लगातार देखे जा रहा था। इसी बीच मुझे नींद आ गई और मैं सो गया। मेरी नींद पूरी भी नहीं हुई थी कि होम्स ने मुझे हिलाकर जगा दिया और फ़ौरन तैयार होने के लिए कहा। मैंने देखा कि कमरे में गर्मी के सूरज की रोशनी चमकने लगी थी। उसका पाइप अब भी उसके होठों के बीच दबा था और कमरा तंबाकू की गंध से भरा हुआ था। जल्दी उठो वॉटसन और तैयार हो जाओ, हमें अभी निकलना है। अभी कोई नहीं जागा है, लेकिन मैं जानता हूँ कि घरेलू काम करने वाला लड़का कहाँ सोता है और हम जल्दी ही उसे लेकर बाहर निकल जाएँगे। ये सब बोलते हुए उसके चेहरे पर हँसी थी और आँखों में चमक। रात वाले होम्स से वो बहुत अलग दिखाई दे रहा था। कपड़े पहनने के बाद मैंने घड़ी पर नज़र डाली।
ये कोई हैरानी की बात नहीं थी कि उस वक्त तक कोई भी सोकर नहीं उठा था। उस समय सुबह के सवा चार बजे थे। अभी मैं तैयार हुआ ही था कि होम्स ने बताया कि लड़का घोड़ा गाड़ी में बैठ गया है। अपने जूते पहनते हुए होम्स ने कहा, मैं अपनी थ्योरी की एक छोटी सी परीक्षा करना चाहता हूँ। मुझे लगता है कि मुझे इस रहस्य की चाबी मिल गई है। और कहाँ है वो चाबी? मैंने मुस्कुराते हुए पूछा। उसने कहा, बाथरूम में। हाँ हाँ मैं मज़ाक नहीं कर रहा हूँ। मैं अभी अभी बाथरूम में गया था और उसे इस बैग में बंद करके लाया हूँ। चलो, देखते हैं कि ये चाबी ताले में फिट बैठती है या नहीं। हम सीढ़ियों से नीचे उतरे और सड़क पर खड़ी घोड़ा गाड़ी में जाकर बैठ गए। वहाँ अस्तबल वाला लड़का हमारा इंतज़ार कर रहा था। शहर में जल्दी उठने वाले लोग अलसाई आँखों से हमारी घोड़ा गाड़ी को देख रहे थे। वाटरलू ब्रिज रोड से जाते हुए हमने नदी को पार किया और तेज़ी से वेलिंगटन स्ट्रीट की दाहिनी ओर मुड़कर बो स्ट्रीट पहुँच गए। पुलिस वाले शर्लॉक होम्स से भली भांति परिचित थे। थाने के गेट पर खड़े दो सिपाहियों ने उसे सैल्यूट किया। एक सिपाही हमें थाने के अंदर ले गया। होम्स ने उससे पूछा, ड्यूटी पर कौन है? इंस्पेक्टर ब्रैड स्ट्रीट हैं, सर। अरे ब्रैड स्ट्रीट, कैसे हो? एक लंबा मज़बूत ऑफिसर सिर पर पुलिस की कैप लगाए हमारे पास आया। होम्स ने उससे कहा, मैं तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ। ज़रूर, मिस्टर होम्स, इधर मेरे कमरे में आइए। वो एक ऑफ़िस नुमा कमरा था जिसकी मेज पर कई रजिस्टर रखे थे और एक टेलीफोन दीवार से लटक रहा था। इंस्पेक्टर अपनी कुर्सी पर बैठ गया और बोला, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ, मिस्टर होम्स? मैं उस भिखारी बून के बारे में बात करने आया हूँ, जिसके ऊपर ली के मिस्टर नेविल सेंट क्लेयर के गायब होने में हाथ होने का आरोप है। जी हाँ, उसे यहाँ लाया गया था और आगे की पूछताछ के लिए हमने उसे रिमांड पर लिया है। वो यहीं आपके पास ही है ना? होम्स ने पूछा। जी हाँ, वो नीचे कोठरी में है। क्या वो शांत है? वैसे तो हमें उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो बहुत ही गंदा है। गंदा मतलब? होम्स ने पूछा। हमने उसके हाथ धुलाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो सुनता ही नहीं, और उसका चेहरा तो इतना काला है जैसे किसी कलई करने वाले का होता है। मैं उससे मिलना चाहता हूँ, होम्स ने कहा। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, आइए, अपना बैग यहीं छोड़ दीजिए, इंस्पेक्टर ने कहा। नहीं, मैं सोचता हूँ कि ये बैग मेरे पास ही रहना ज़्यादा अच्छा रहेगा, होम्स ने मुस्कुराते हुए कहा। ठीक है, कोई बात नहीं, आइए। इंस्पेक्टर हमें एक गलियारे में ले गया। उसने एक दरवाज़ा खोला और कुछ सीढ़ियाँ चढ़कर वो हमें एक साफ़ सुथरे गलियारे में ले आया, जिसके दोनों ओर छोटे छोटे कमरे बने हुए थे। दाहिनी ओर तीसरा कमरा उसी का है, ये रहा वो। इतना कहकर इंस्पेक्टर ने एक दरवाजे पर दस्तक दी और अंदर झाँक कर देखा। ये देखिए, वो सो रहा है, आप उसे यहाँ से देख सकते हैं।
हमने खिड़कियों की छड़ों पर आँखें टिकाईं। गहरी नींद में सोए कैदी का चेहरा हमारी ओर ही था। अधेड़ उम्र का वो आदमी उन्हीं गंदे कपड़ों में था जिनमें उसे यहाँ लाया गया था। जैसा कि इंस्पेक्टर ने बताया था, वो बहुत ही गंदा था, लेकिन उसके चेहरे पर पुती कालिख भी उसकी कुरूपता को छिपा नहीं पा रही थी। उसके दाहिने गाल पर एक पुराने दाग की चौड़ी धारी आँखों से लेकर ठोड़ी तक जाकर उसके ऊपरी होंठ पर मुड़ गई थी, जिससे सांसों के उतार चढ़ाव के साथ उसके ऊपर के तीन दांत दिखाई दे रहे थे। होम्स ने उसे देखकर टिप्पणी की, निश्चय ही इसे नहाने की ज़रूरत है। इसकी तरह मेरे पास भी एक आइडिया था, इसीलिए मैं उसे अपने साथ लेकर आया हूँ। इतना कहकर होम्स ने अपना बैग खोला और ये देखकर मेरी हैरानी की सीमा न रही कि उसके अंदर फोम का एक बड़ा सा स्पंज था। इंस्पेक्टर ये देखकर हंस पड़ा, आप तो बड़े ही मजाकिया हैं मिस्टर होम्स। अब यदि आप मेहरबानी करके इस दरवाजे को खोल दें तो मैं इस भद्दी सूरत वाले आदमी को एक खूबसूरत आदमी में बदल सकता हूँ, होम्स ने शरारत से कहा। हाँ हाँ, क्यों नहीं, इंस्पेक्टर ने कहा और ताले में चाबी लगाकर उसे खोल दिया। हम सब कोठरी में दाखिल हो गए। सोने वाले कैदी ने करवट ली और एक बार फिर गहरी नींद में सो गया। होम्स ने पानी के जग में अपने स्पंज को अच्छी तरह भिगोया और कैदी के चेहरे पर ऊपर नीचे बलपूर्वक दो बार रगड़ दिया। फिर चिल्लाकर बोला, आइए, अब मैं केंट काउंटी के ली निवासी मिस्टर नेविल सेंट क्लेयर से आपका परिचय कराता हूँ। अपने जीवन में ऐसा दृश्य मैंने कभी नहीं देखा था। जहाँ पर स्पंज रगड़ा गया था, उसके नीचे से उस आदमी का चेहरा ऐसे झांक रहा था जैसे पेड़ से छनकर आने वाली धूप। भद्दा भूरा रंग गायब हो गया था। चेहरे पर दिखने वाला डरावना दाग गायब हो चुका था और चेहरे को कुरूप बनाने वाला उसका वो कटा होंठ भी गायब हो चुका था। एक ही झटके में उलझे हुए लाल बाल भी गायब हो गए और बिस्तर पर एक निराश, उदास, काले बालों वाला साफ सुथरा आँखें मलता हुआ आदमी बैठा नजर आने लगा। कुछ पल बाद जब उसे ये समझ आया कि उसके साथ क्या हो चुका है तो वो चीखें मारकर रोने लगा और नीचे बैठकर उसने तकिए में अपना मुँह छुपा लिया। इंस्पेक्टर हैरानी से बोला, हे भगवान, असल में यही है वो गुमशुदा आदमी जिसको मैंने फोटो में देखा था। कैदी ने सब कुछ अपनी किस्मत पर छोड़ते हुए एक लंबी सांस ली और धीरे से बोला, एक ना एक दिन तो ये होना ही था। मेरे ऊपर क्या आरोप लगाया गया है? इंस्पेक्टर बोला, तुम्हारे ऊपर नेविल सेंट क्लेयर को भगाने का आरोप है, लेकिन तुम्हारे ऊपर तब तक ये आरोप नहीं लग सकता जब तक ये सिद्ध न हो जाए कि ये इरादतन आत्महत्या का मामला है। मैं सत्ताईस सालों से पुलिस की नौकरी में हूँ, लेकिन तुमने तो सचमुच मुझे उलझा ही दिया।
अगर मैं नेविल सेंट क्लेयर हूँ तो इससे तो यही सिद्ध होता है कि कोई अपराध हुआ ही नहीं है और इसलिए मुझे गैरकानूनी तरीके से हिरासत में रखा गया है, उस आदमी ने कहा। होम्स ने बीच में उसे टोकते हुए कहा, कोई अपराध नहीं हुआ है, लेकिन एक बहुत ही भयंकर गलती हुई है। अगर तुमने अपनी पत्नी पर यकीन किया होता तो निश्चय ही अच्छा होता। पत्नी नहीं, बच्चों पर। इतना कहकर वो कैदी रो पड़ा। भगवान के लिए मेरी मदद कीजिए, मैं अपने बच्चों की नज़र में शर्मिंदा नहीं होना चाहता। मेरा सारा भेद खुल गया। हे भगवान, अब मैं क्या करूँ? sherlock holmes ने चारपाई पर उसके बगल में बैठते हुए बड़े प्यार से उसका कंधा थपथपाया। अगर तुम इस मामले का निपटारा अदालत के ऊपर छोड़ दो तो हो सकता है कि तुम्हारी थोड़ी बदनामी हो। दूसरी तरफ, यदि तुम पुलिस अधिकारियों को ये समझा सको कि तुम्हारे खिलाफ कोई केस नहीं है, तो मैं नहीं जानता कि उनको इस मामले को रफा दफा करने में कोई दिक्कत होगी। मुझे पक्का यकीन है कि जो कुछ तुम मुझे बताओगे, इंस्पेक्टर ब्रैडस्ट्रीट उसे नोट करके अधिकारियों के सामने सही तरीके से पेश कर देंगे। उसके बाद ये मामला कभी भी अदालत में जाएगा ही नहीं। कैदी भावुक होकर रो पड़ा। ईश्वर आपका भला करे। मैं जेल की यातना सह लेता, यहाँ तक कि मैं फांसी पर भी झूल जाता, लेकिन मैं इस दयनीय रहस्य को अपने बच्चों के ऊपर कलंक नहीं बनने देना चाहता। मेरी कहानी सुनने वाले आप पहले व्यक्ति हैं। मेरे पिता चेस्टरफील्ड में एक अध्यापक थे। उन्होंने मुझे अच्छी शिक्षा दिलवाई। मैंने नाटकों में भी काम किया और अंत में लंदन के एक सायकालीन अखबार में रिपोर्टर बन गया। एक दिन मेरे संपादक ने महानगर में भीख मांगने वालों पर एक सीरीज प्रकाशित करने की इच्छा जाहिर की और मैंने खुद उन्हें अपनी ओर से रिपोर्ट देने का प्रस्ताव दिया। यही वो बिंदु था जहाँ से इस सारी परेशानी की शुरुआत हुई। अपनी कहानियों के लिए तथ्य जुटाने के लिए मैंने एक नौसिखिए भिखारी के रूप में भीख मांगना शुरू किया। अभिनेता के रूप में मैंने पहले ही मेकअप के सारे गुर सीखे हुए थे और अपने कौशल के लिए मैं ग्रीन रूम में मशहूर हो गया था। मैंने अपनी उसी योग्यता का लाभ उठाया और अपने चेहरे को रंग लिया। लोगों की नज़र में दयनीय दिखाई देने के लिए मांस के रंग वाले प्लास्टर का एक बड़ा सा दाग बनाकर उसे अपने होंठ के एक ओर मोड़कर चिपका दिया। इसके बाद बूढ़ा दिखने के लिए मैंने अपने बाल लाल रंग से रंग लिए और भिखारियों जैसे फटे पुराने कपड़े पहनकर शहर के कारोबारी इलाके में बैठ गया। जाहिराना तौर पर तो मैं माचिस बेचने वाला दिखाई देता था, जबकि असलियत में मैं पटरी पर बैठकर भीख मांगता था। सात घंटे भीख मांगकर जब पहले दिन मैं घर लौटा तो ये देखकर हैरान रह गया कि मैंने एक दिन में 26 पाउंड और चार डॉलर कमा लिए थे। मैंने अपने लेख लिखे और इस दिशा में कुछ अधिक करने के बारे में सोचा। कुछ समय बाद मैंने अपने एक दोस्त की इश्तिहार लगाने में मदद की, जिसके कारण मेरे ऊपर 25 पाउंड का जुर्माना लगा दिया गया। जुर्माने की राशि का भुगतान करने के लिए पैसा कहाँ से आएगा, मैं इस बारे में सोच ही रहा था कि तभी मेरे दिमाग में एक विचार आया।
मैंने अपने संपादक से पंद्रह दिन की छुट्टी ली और नकली रूप धरकर सारा समय भीख मांगने में लगाया। दस ही दिनों में मुझे आवश्यक धन मिल गया और मैंने अपना ऋण चुका दिया। अब आप जरा ये कल्पना कीजिए कि उस समय मैं कितनी बड़ी दुविधा में था। मेरे मन में ये कश्मकश चल रही थी कि मात्र दो पाउंड प्रति सप्ताह के वेतन के बदले मैं जितनी मेहनत करता था, उसके मुकाबले बिना किसी मेहनत के सिर्फ़ अपना रंग रूप बदलकर और वेशभूषा बदलकर एक जगह पर बैठे बैठे मैं उससे ज़्यादा कमाई कर सकता था। मेरे आत्मसम्मान और पैसे की चाहत के बीच एक लंबी कश्मकश चली और आखिरकार पैसे की जीत हुई। मैंने रिपोर्टिंग को लात मारकर अपनी पहले वाली चुनी गई जगह पर बैठकर रोज भीख मांगना और अपनी जेबें भरना शुरू कर दिया। मेरा रहस्य जिस एक आदमी को मालूम था, वो था स्वॉन्ड्रम लेन के उस अड्डे का मालिक जिसमें मैं रहता था। हर सुबह मैं एक मैला भिखारी दिखाई देता था, जबकि शाम को खुद को पूरी तरह बदलकर एक सभ्य आदमी बन जाता था। खलासी को मैं किराए के रूप में अच्छी खासी रकम देता था, इसलिए जानता था कि उसके पास रहते हुए मेरा ये भेद कभी नहीं खुलेगा। जल्दी ही मेरे पास एक अच्छी खासी रकम इकट्ठी हो गई थी। मेरे कहने का ये मतलब कतई नहीं है कि लंदन की गलियों में कोई भिखारी 700 पाउंड सालाना की आमदनी कर सकता है, लेकिन मेरे मेकअप के कौशल के कारण मुझे एक अतिरिक्त फ़ायदा मिलता था। मैं पूरे शहर के लोगों के लिए एक जाना पहचाना पात्र बन गया था। सारा दिन मेरे ऊपर पैसों की बौछार होती रहती थी। जैसे जैसे मैं अमीर होता गया वैसे वैसे मेरी महत्वाकांक्षा और बढ़ने लगी। मैंने काउंटी में एक मकान खरीद लिया और किसी को मेरे व्यवसाय के प्रति कोई संदेह हुए बिना शादी भी कर ली। मेरी पत्नी बस इतना जानती थी कि मेरा शहर में कोई कारोबार था, लेकिन किस चीज़ का कारोबार था ये वो नहीं जानती थी। पिछले सोमवार को जब मैं अपना काम खत्म करके अफीम के अड्डे के ऊपर बने कमरे में कपड़े बदल रहा था तो अचानक मेरी नज़र खिड़की के बाहर गई और मैंने देखा कि मेरी पत्नी सामने गली में खड़ी थी और वो मुझे ही देख रही थी। ये देखकर हैरानी से मेरी चीख निकल गई और मैं अपना चेहरा छिपाकर अपने राजदार खलासी के पास भाग गया और मैंने उससे कहा कि वो किसी को भी ऊपर मेरे पास ना आने दे। नीचे सीढ़ियों पर मैंने उसकी आवाज़ सुनी, लेकिन मुझे मालूम था कि खलासी उसे सीढ़ियों से ऊपर नहीं आने देगा। मैंने फुर्ती से अपने कपड़े उतार कर फेंक दिए और भिखारी के कपड़े पहनकर अपनी नकली बालों वाली विग सिर पर लगा ली। यहाँ तक कि मेरी पत्नी भी मुझे नहीं पहचान सकी। तभी अचानक मुझे ख्याल आया कि अगर कमरे में तलाशी हुई तो मेरे कपड़ों से मेरा भेद खुल जाएगा। मैंने खिड़की को खोला और अपनी उंगली पर उसी दिन सुबह लगे घाव को दोबारा से कुरेद कर खून की कुछ बूंदें कमरे और खिड़की की चौखट पर छिड़क दी। उसके बाद दिन भर की कमाई से भरे अपने कोट को पानी में फेंक दिया। मैं अपने दूसरे कपड़े भी फेंकना चाहता था, लेकिन उसी समय सीढ़ियों पर सिपाहियों के आने की आवाज़ आई, जिन्होंने मुझे नेविल सेंट क्लेयर के असली रूप में पहचानने की बजाय उसके हत्यारे के रूप में गिरफ़्तार कर लिया।
मैं जानता था कि मेरी पत्नी बहुत बुरी तरह से बेचैन हो जाएगी, इसलिए जिस समय कोई सिपाही मेरी तरफ़ नहीं देख रहा था, मैंने अपनी अंगूठी उतारकर खलासी को पकड़ा दी। वो नोट मिसेस क्लेयर को कल ही मिला है, होम्स ने कहा। हे भगवान, उसने ये एक हफ़्ता कैसे बिताया होगा? इंस्पेक्टर ब्रैड स्ट्रीट ने कहा, पुलिस ने इस खलासी पर नज़र रखी हुई थी और मैं ये अच्छी तरह समझ सकता हूँ कि उसके लिए बिना पहचाने गए इस पत्र को पोस्ट करना काफ़ी मुश्किल रहा होगा। शायद उसने पोस्ट करने के लिए उसे अपने किसी अफीमची नाविक को दे दिया होगा, जो कुछ दिनों के लिए उसे पोस्ट करना भूल गया होगा। सहमति में सिर हिलाते हुए होम्स ने कहा, बिल्कुल ऐसा ही हुआ होगा, इसमें मुझे कोई संदेह नहीं। लेकिन भीख मांगने के लिए तुम कभी पकड़े क्यों नहीं गए? मैं कई बार पकड़ा गया, लेकिन जुर्माना भरना मेरे लिए कौन सी बड़ी बात थी, बून ने कहा। ब्रैड स्ट्रीट बोला, ये सब यहीं बंद होना चाहिए। अगर पुलिस इसे अभी बंद कर देगी, दूसरा कोई ह्यूज बून पैदा नहीं होगा। मैं पक्की कसम खाकर कहता हूँ, अपनी पत्नी और बच्चों की कसम खाकर कहता हूँ कि दोबारा ऐसा कभी नहीं होगा, बून ने कहा। अगर ऐसा है तो फिर मेरे ख्याल से इस मामले में कोई और कदम उठाना ठीक नहीं होगा। लेकिन इतना याद रखना कि अगर तुम दोबारा भीख मांगते पाए गए तो पुराने सारे केस एक बार फिर से खुल जाएँगे। जी, मैं बिल्कुल ध्यान रखूँगा, आभारी नज़रों से होम्स और इंस्पेक्टर की तरफ़ देखते हुए बून ने कहा। होम्स ने उसका कंधा थपथपाया और हम लोग बाहर निकलने के लिए उठ खड़े हुए। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी, इसके बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। जल्दी ही फिर मुलाकात होगी। अलविदा।